नमस्कार स्वागत आप सभी का हमारी खास पेशक्ष में मैं हूँ आपके साथ नासिर कुरेशी सब परेशान थे कि आखिर वो कहां गई चपन मुलकों की पुलिस तो नहीं लेकिन कई सूबों की पुलिस उसको ढूनने में लगी हुई थी एक देश की पुलिस भी उसको ढूनने में लगी हुई थी नेपाल तक उसका पता लगाने की कोशिश की गई लेकिन वो कहीं नहीं मिली आखिरकार अचानक से टीवी चैनल्स पर हनीपरीत नजर आती है और फिर बहुत सारे सवाल शुरू होते हैं उसका एक इंटर्वू सामने आता है जिसमें वो रोते हुए अपनी बेगुनाही को बताती है कि उसने कुछ नहीं किया उसको इस तरह इतना बड़ा खलनायक बना दिया गया वो उसने काम ही नहीं किये जो उस पर आरोप लगाए गए है और आखिरकार हनी प्रीत आ गई है अब फिर से बहुत सारी चर्चाएं शुरू हो रही है हम भी चर्चा करेंगे बहुत सारे पहलों पर, पुलिस पर, मीडिया की भी बात होगी, हनिप्रीत की बात होगी और इस पूरे प्रिक्रण में क्या कुछ घटा है उन तमाम पहलों पर बात होगी तो हनिप्रीत की अगर बात की जाए, पुलिस उसके पीछे थी, कई सुरक्षे जिन से उसके पीछे थी, सबी पता लगाने की कोशिश कर रही थी, सरकारों के दावे थे, बहुत सारी बातें थी देश्द्रो का मुकदमा दर्श था, पंच्किला के सेक्टर पांच में उसके उपर दंगे भड़काने का मुकदमा दर्श था और ये भी कहा जा रहा था कि उसने एक साजिश भी रची थी, एक साजिश रची गए थी, कि गुर्मी तराम रहीम को जब सज़ा सुनाए गई कूट की तरफ से तो गुर्मी तराम रहीम को भगाने की साजिश रची गई थी, उस तरह के भी आरूप लगे, आखिरकार हनी परीज सामने आती है, पुलिस के पास नहीं पहुंचती है, पुलिस उसक नहीं पहुंचती है, मीडिया के जरिये वो अपनी बात कहती है, कि उस को जिस तरह से खलनाएक बनाने की कोशिश की गई, उसको इस तरह से बनाया गया, चटकारे ले लेकर मीडिया में उसकी खबरें, गुर्मी तराम रहीम से उसके संबंदों की खबरें बताए गई, यह तमाम ऐसी चीज़ें थी, उस सब पर वो जवाब देती है, कि मैंने कि पंजाब पुलिस ने पूरा ड्रामर अचा है, हर्याना पुलिस की फज़ियत और हर्याना सरकार की फज़ियत कराने के लिए, अगर बात की जाए, इस पूरे मामले में, तो मीडिया का भी एक बहुत एहम रोल रहा कि मीडिया के सामने हनी प्रीत पहुंचती है, मीडिया माहल बनाया गया कि पता नहीं क्या होने वाला है हनी प्रीट के आ जाने के बाद कितने बड़े-बड़े खुलासे होंगे अब पता चलेगा कि क्या कुछ खुलासे होंगे कितनी बातों का उसके जरीए पता चलता है क्या कुछ वो बताने वाली है लेकिन आज जो थोड़ा सा इंट्रिव्यू था टीवी चैनल पर उसका उसमें उसने बहुत सारी चीजों को जिक्र किया है कि बाप बेटी के रिष्टे को जिस तरह से बदनाम करने की कोशिश की गई है ये बिलकुल गलत है डेरा पर जो आरोप लगे है वो बिलकुल गलत है गुरुमित रामरहिम को उसने लेकर कहा कि वो बिलकुल निर्दोश है और हम कोट का सम्मान करते हैं कानून पर भरोसा करते अपनी बात कानून के सामने रखेंगे लेकिन बहुत सारी बातें जो पुलिस के जरीए की गई अब पूस्ता चल रही है पंचकुला में हनीप्रीत को लेकर कोट में पेश किया जाएगा और जो आरोप हनीप्रीत पर देश दुरों के आरोप लगे उसको लेकर वो बड़ा परेशान नजर आई कि उस पर देश दुरों जैसे आरोप थे वो बिल्कुल mentally disturbed थी समझ में नहीं आ रहा था कि जो भी उसको सिला मिली और उसी के तहट वो चलती रही इस तरह की बातें की जा रही थी अब हनीप्रीत को लेकर चर्चाएं फिर से शुरू हो चुकी हैं पंजाब की जीरखपुर में पटियाला रोट से हनीप्रीत को ग्रफटार किया गया दुपहर तकरीबन तीन बजे उसको ग्रफटार किया गया पुलिस का क्याना है लेकिन हनी प्रीत ये कहती है कि मैंने सरेंडर किया है इन तमाम बातों पर हम चर्चा करेंगे कि पुलिस अक्सर गिरफतारी और सरेंडर को लेकर भी बात करती है कितना फर्क पड़ जाता है किसी केस को लेकर जब इस तरह की बात आती है तमाम खास मेमान हमारे साथ जुड चुके हैं उनका परेश्ए मैं आप से करा देता हूं तारुफ उन 270 हों हमारे साथ इस वक्त इस एमासे कांग्रिस के महा सचे मौमत बिलाल साहब तस अगठत है आपका अरुम राठी साह हमारे साथ है, एड्विकेट है सर बहुत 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 कह सकते हैं, interest के साथ मीडिया में coverage चल रही थी, हनीपरीट कहां है, क्यूं है, कहां गई, कैसे नहीं आई, कप पकड़ा जाएगा तमाम चीज़ें थी की ऐखी जिसस्ते नहीं डोट एक सामने करे को समय उती है सिरेंडर किया कि में ले इस्कूचका ग़ुचि अपने आपको प्रस्तुत करता है कि जी मैं इस मुकदमे में आ हूँ investigation join करना चाहता हूँ पुलिस arrest करती है कि जी यह हमने इस मुल्जिम को पकड़ा है यह भाग राता इसमें दोनों पक्षों का यह है कि जब हम surrender करते हैं तो जब माननी है अदालत के सामने हम जाते हैं का अपना बेल के लिए case रखते हैं जमानत के लिए तो यह दिखाने को हम कहीं भाग नहीं रहे हैं कानून का सम्मान करते हैं हर तरह से हम सायोग करने को तयार है हम खुद पेश हुए हैं हम आए हैं और इसके लिए पुलिस को अपना बेल को अपोज करने के लिए अपना पक्स मजबूत करने के लिए यह दिखाने के के लिए कि यह भाग रहे थे एविडेंस को डिश्ट्राइ कर रहे थे हमारे सामने नहीं आ रहे थे हमें बड़ी मुश्किल से पकड़ा अगर इनको जमानत पर छोड़ दिया गया तो यह दोबारा फिर हो सकता है अपने आपको ट्रायल के लिए सामने लेके आए ना आए इस तरह के चार्जिज लगे हैं दंगे बढ़काने का है अब किस तरह से चीज़े आप कोर्ट में प्रेश के जाएगा निप्रित को देखिए नासिर भाई जैसे 124 से सेडेशन के चार्जिज है दंगे बढ़काने के हैं 163353 के हैं उनको चुड़ाने के कानून में बादा ड पुलिस कस्टडी में उनको ले के आएंगे क्योंकि यह इतने चार्जिज है इतने वो है कि विदिन 24 अवर्स एक्यूट को अरेस्ट के बाद कोर्ट में पेश करना मेंडेटरी होता है उनको पेश करने के बाद उनकी इन्वेस्टिकेशन कंप्लीड नियोग यो पुलिस कस करनी है तो वो सारे इन्वेस्टीकेशन जैसे जैसे प्रोग्रेश करेगी उसा पुलिस कस्टडी में जाएंगी और जब उनकी पुलिस कस्टेडी खतम हो जाएगी तो जो डिशन कस्टेडी में बेज दी जाएगी। कितनी काम्याबी और कितनी नाकामी पुलिस की इस मैटर में मानते हैं। पुलिस और पुरा मीडिया जिसको ढूंड रहा हो उसको 33 दिन के बाद गिर्फतार करें तो इसको पुलिस की सबलता गहा जा सकता है। लेकिन जिस तरीके से लुकाचीपी का खेल पुलिस के और हनी पुलिस के बीच में चल रहा था। जैसे हर्याना पुलिस की SIT पहुंचती थी उसे गंटा दो गंटा पहले हनी पुलिस वहां से चल जाती थी। इसे लग रहा है कि कहीना कहीं हर्याना पुलिस के वह वाच में तो थी। अब उसका कोई समय था निर्धारी तक कब उसको गिर्फतार करना या नहीं करना या वास्ते में उससे बार भाग रही थी। यह तो सब जाच का विच्छा है पर आज जिस तरीके से हनी प्रीत ने दो तीन चैनल को इंट्रू दिया और उसके 14-15 घंटे के बाद पुलिस ने उसको गिर्फतार किया एक तो मैं सपस्ट करूं कि इस ने सरेंडर नहीं किया है इसको पकाईदा गिर्फतार किया है और जो क कुछ मीडिया में चल रहा है कि पच्छाप लिश इसका सरे ले रही है या पंजाब पुलिस जो एक इंट्रीजिएनस इंपुट्ट जो हमारे पास होता था राजे पुलिस की दूसरे रज्जे की पुलिस को देतीख वह हम देते पहले भी दिया है और अभleanco ऑई और देते रहेंगे, इसका पंजाब पुलिस का रहनी पुलिस से कोई लेड़ा देना नहीं है, और पंचपोला की पुलिस ने ही इसको गिरिफतार किया है, बहले ही ये हूँ हनी प्रीत ने टीवी चैनल्स में अपने आप ही जबाब दिया बचाव में उसको जिसको पुलिस कहा रही है कि इसने ये काम किया काड़ किया उसको अपने बचाव में प्रियोक करिया कैसे पंचकुला की सीविया अदालत में जब डेरा प्रमुक को दोसी ठाराया गया था उसने मांग की थी कि हनी प्रीत जो मेरी मूँ बोली बेटी है मेरे पीठ के दर्द का इलाज करती है में साथ उसको जेल में जाने दिया जाए अदालत ने साथ मना कर दिया था कि मैं इसकी की मैं ता भी कि इसको रखा जाना नहीं रखा जाना तो यह पंचकुला पुलीस हर יनाफ पुलीष से का फैसलह का पहसल में नियने का वह इंसक्ता के रूम प्रियोग कर रही है फॉन पर हमारे साथ डॉक्टर संजर्शर्माजी है बीजे पी से स्वागत आपका डॉक्साब संजर्माजी आवास उनपारें मेरी? जी ना जिसी सार्माजी हनीपरीत आखिरकार आ ही गई लेकिन पंजाब पुलिस की कस्टडी में थी हर्याना पुलिस का कहा और के पंजाब पुलिस ने हमारी सरकार की फजयत कराने के लिए डॉक्साब रचा हमारे साथ धिमान सॉप थे वो कहा है थिमान की नीति ही चल रही थी कि निनासिती ऐसा नहीं है देखिए हर्याना पुलिस जर्कार Magic कानून को अपना काम करने दिने के लिएrit हैंуса आपको जैसे जानकारी मिली ही है, मेडिया के मादयम यहाराओ आप तरकार है, आपका चैनल है। कि उसको पंजाब पुलिस किस तरह से लुका चुक्पी का खेल पंजाब पुलिस ने किया। सूर्मस्ट साथ्भाण कि उसको एक बेक लिए रुकना पढ़ रहे हैं मुझे उसके बाद और भी मैं आओंगा आपके पास सर्था आ जल्द हाजर उता हूं बेक बाद इस चर्चा को जारू रहेंगे बहुत ही डिलशर्शा पहलुआ पर अबी और चर्चा बाकी है ब्रेक के बाद स्वागत आपका बहुत जादा नौ कुछ कहते हुए चर्चा की शुरुआत करते हैं तमाम खास महमान जुड़े हुए हमारे साथ अशोक शेरवाल साब भी है इंडिया नेशनलों गिल पार्टी से चंडीगर में इस वक्त मुहम्मद बिलाल साब मेरे साथ इ चुड़े हुए है और फॉन पर हमारे साथ बीज़ेपी से संजेश शरमाजी है अग्टर संजेश शरमाजी है और अग्टर सुरैंडर उधिमान साव विरोचीफ धैनी खरीभूमी और अरूराथी साहब अडू के हमारे साथ है मुहम्मद बिलाल साब रोक्तर संजेश शर यह जो अभी संजय भाई जिस्टीस को कहँ रहे थे कि यह पंजाब फुलिस ने हर्याना को में यह समझ में एक बात से परे है कि यह हर्याना की सरकार यह पुलिस क्या रही थी 38 दिन में इन्होंने राजिस्तान में भी एक ड्राइमे बाजी करी थी वहाँ तो इन्हीं की सरकार है इनको इन्पुक कहां से मिल ले थे इंटेलिजेंस इनका फेल CID इनका फेल सरकार का टोटली फेलियर इनके साथ और फिर कहते हैं कि पंजाब सरकार इनको बदनाम करने के लिए ये लोग क्या कर रहे थे सबसे पहली बात ही जो पंचकुला के अंदर इतना बड़ा ड्रामा हुआ हनी प्रीत इसके बाबा राहिम रहिम के साथ तीसर जब इनको नहीं बता था ये कौन है नहीं है और क्यों उनको साथ जाने दिया गया हेली कोप्टर में वह सवारी करके जाती है और इस तरह की बाते करना बच्कानी बाते करना ये बीजेपी के जो परवक्ता है संजे बाइ यह सरासर जोनए इनका फेलियर है और अपनी अपनी नाकामी को छुपाने के लिए अपनी अनुबश्lıkOH को छुपाने के लिए और यह सब चीछे जो दूसरों के उपर अरोप लगा रहे और यह तो इनके लिए और बड़ी श्रम की बात है कि पंजाब पुलिस ने इनको दिया या जो भी कोई बात है जिरेक पुर से जो इनकी अरिष्टिंग ये हुई है या जो भी कोई बात है इनकी पुलिस या सरकार क्या कर रही थी यह जवाब ने संजे जी इसको यह ना कहें कि पंजाब इनको बदनाम करने के लिए यह लोग क्या कर रहे थे और तीस दिन हो गए और हनी प्रीट अभी पीछे जैसे मीडिया में भी आया और उसको दिखाया ग इनकी पुलिस क्या कर रही थी जो इसमें नाकाम रहे यह सरासर इनका फैलियर है और अपनी नाकामी को चुबाने के लिए दूसरी सरकार के उतरा आरूप लगा रही है बॉम्बद विलाल साब सरकार और हर्याना पुलिस को दोनों कोई कटगडे में खड़ा कर रहे हैं आप क्या कहेंगे स्वेरवाल साब निश्ची तोर पे कुरेशी साब जो हनी प्रीट जी का केस पिछले 78 दिन से चल रहा है इसके पिछे सरकार की और पुलिस की आपस में मिली भगित के काण ही तरा लंबा ये केस चला है इस सरकार को खुद पता था पुलिस को खुद पता था के हनी प्रीट कहां पर है इनकी इन्पुट जहां जहां भी मिलती थी चाहें देख कर कंके देख कर कर आए है अलग-अलग श्टेट में गए है लेकिन ये इस बिलकुल सरकार की मिली भगत है जब हनी प्रीत दीली में जाकर के विकिल के जाकर के जा सकती है क्या सरकार को पता नहीं है क्या इनका खुपयातनतर फैल हो चुका है CID फैल हो चुकी है तो मैं connecting to फेलियर है सरकार फैल्यर है पुलिस फेलियर है औह ஒ जहां तक जब यदी के ईंट्रू के सामने आकर कीउटी तेती है तो कैसरकार कुष चीज मालूम नहीं है तो यह मैं कहना चाहूंगा कि आज यह पंजाब पुलिस को यदि बदराम करने की कोशिज करें यह इनकी अपनी नाकामी चुपाने के लिए सब कुछ कर रहे हैं कहीं ना कहीं जो हलात आज देश-दो का यदि मुकदमा हरी पर हुआ है मेरा मानना है देश-द पाली लागू होने के उप्रांत जोस पच्छकुला के अंदर लाखों की तादाद में लोगों को आने दिया गया जब की पता था कि यहां पर क्या होने वाला है तो इसके जुम्मेबार यदि जो भी आत्याए और जो आगजनी है लाना पब्रेस के अंदर हुई इसके जु परित के बारे में क्या सरकार को पता नहीं था जवाब ले ले कि आवराम रेहिं के साथ इंदे किस तरिके से तरीके है तो आ जबाब ले ते आयो आरोप और आपकी बात और मुहम्मद वराले साब की बात है संजे शर्मा जी इतना बड़ा केस था इतना बड़ा मामला था सभी की नजरें थी आप कह रहें कि पंजाब पुलिस को पता था पहले से नहीं बताया गया ऐसा क्यों ऐसा क्यों लगता है आपको आप ही कुपर आरुप लग रहें संजे जी संजे के अंदर हैं उनके एक समधी पंजाब सरकार के बड़े नेता है और वो पंजाब में मंत्री भी रहे हैं विधायक रहे हैं ऐसा एक व्यक्ति जो पिछले दिनों भी एक जगा पुलिस जहां पहुँच गई थी वहां से वो कार लेकर के गाड़ी लेकर के अपनी निकले हैं ये भी लोगों को पता है तो एक त्रहसे पंजाब की सरकार का पूरा संदक्षन जो जिल्था का डेरा है उसको रहा है वो संदक्षन इतिहाद की जानकरी भी है अभी भी एक विष्जह सामने आया था ये ये इसलिए आप लोगों ने दे रखादा दा ने डेरे डेरे को चले ब्रेक के बाद मैं आप से इसका जवाब लेका हम पूरा फिर तफसील साब बोलिएगा कोई कि अब वक्त भी नहीं है फिर बात अधूरी रह जाएगी छोटे से ब्रेक के बाद जल्द हादर होते हैं झाल